तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ भिंडी और बेसन की एकदम यूनिक और मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप एक बार इस तरीके से बना लिए ना तो बार बार भिंडी इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देर किस बात की, इस रेसिपी को बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने लगभग आधा किलो भिंडी लिया है। भिंडी को अच्छी तरीके से मैंने देखिए धो लिया है, पोंछ लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो इसके साइड वाले पार्ट को हम कट कर लेंगे और देखिए किस तरीके से हमें इसे कट करना है। इसके हम चार टुकड़े कर लेंगे। तो इस तरीके से ना आठ टुकड़े हमारी भिंडी के हो गए हैं। तो आपको भिंडी इसी तरीके से कट कर लेना है। अगर छोटी भिंडी है ना तो इसके देखिए किस तरीके से एक ही पार्ट करेंगे, यानी कि चार टुकड़ा ही हमें कर लेना है। तो इसी तरीके से हम सारी भिंडी को कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आज की मेरी आपको वीडियो पसंद आती है ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में। तो इधर मैंने देखिए प्याज ले लिया है। प्याज को अच्छी तरीके से मैंने धो लिया है। धोने के बाद इस तरीके से हमें कट कर लेना है। तो प्याज मैंने सारा कट कर लिया है, सिर्फ आपको दिखाने के लिए ना कि किस तरीके से कट करना है। चलिए मैं एक प्याज आपको कट करके दिखा देती हूँ। इसके साइड वाले पार्ट को हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, इसे हटा देना है। इससे ना तरह तरह की बीमारियाँ होती हैं, तो इसे हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, इसे हटा देना है। इस बात का आपको खास ध्यान देना है। प्याज के जो पेटल्स है ना उसको हम एक एक करके निकाल लेंगे। इस तरीके से देखिए हमें निकाल लेना है। तो सारे प्याज के पेटल्स को मैंने निकाल लिया है। अब इधर प्याज तैयार हो गया है। भिंडी भी हमने अच्छी तरीके से सारी भिंडी को कट कर लिया है। तो इधर सारी तैयारी हमारी हो चुकी है। चलिए रेसिपी को हम फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बेसन लिया है। बेसन हम लगभग दो छोटे चम्मच जितना डालेंगे, बाकी बचे बेसन को हम रख देते हैं साइड में। इसके बाद आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने लगभग एक छोटा चम्मच ना इसमें तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा पाउडर, ये भी एक छोटा चम्मच है। काली मिर्च पाउडर हम डालेंगे एक छोटा चम्मच। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हींग। हींग जो ना डाइजेशन के लिए सही होता है। भिंडी जो है ना थोड़ी सी बादी होती है, तो इसलिए आप हींग ज़रूर डालें। एक बड़े चम्मच जितना हम इस पर डाल देंगे धनिया पाउडर, इसमें फ्लेवर इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। नमक डालेंगे हम स्वाद के अनुसार। तो लगभग सारी चीज़ें हमने डाल दिया इसमें। लास्ट में हम इस पे डाल देंगे आमचूर पाउडर, इससे ना बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो अच्छी तरीके से बिना पानी डाले इसे हमें मिला लेना है। अगर आपको ज़रूरत पड़े ना तो थोड़ा सा आप पानी का छींटा इसके ऊपर डाल दें। तो आधी छोटी चम्मच से भी कम ना मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे, क्योंकि भिंडी ना अच्छी तरीके से मैंने पोंछ लिया था तो इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं थी। तो देखिए भिंडी के ऊपर जो बेसन और मसालों का कोटिंग है ना अच्छी तरीके से लग गया है, ये देखिए। तो बढ़िया से हमारी भिंडी भी इधर तैयार हो गई है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। तो लगभग चार बड़े चम्मच जितना हम इस पे डाल देंगे सरसों का तेल।
आप अपनी पसंद से कोई सा भी cooking ऑयल ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। तो सारी जो भिंडी है ना, एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और सारी की सारी भिंडी को हम इस तेल में डालेंगे। तो बढ़िया से इसे हमें फ्राई करना है। जैसे जैसे हम इसे फ्राई करेंगे ना, ये बहुत ही बढ़िया से कुक हो जाएँगे, एकदम क्रिस्पी हो जाएँगे। तो धीरे धीरे ना इसे चलाते रहना है और फ्राई करते रहना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है। तो थोड़ी देर के लिए ना अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसे हमें ढक के पकाना है ताकि भिंडी जो है ना अच्छी तरीके से हमारी थोड़ी सी पक जाए। तो इसके लिए हम चलिए ढक देते हैं। फ्रेंड्स, आज की मेरी अगर ये रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा मेरी इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में। तो लगभग एक मिनट के लिए मैंने इसे ढक दिया था और अब ढक्कन हटा के अच्छी तरीके से इसे एक बार चला लेते हैं। तो जब तक इसे हमें चलाते रहना है तब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। आप देख सकते हैं ये बढ़िया से सारे मसाले बढ़िया से मिल गए हैं, क्रिस्पी हो गया है भिंडी। तो इसे हम निकाल लेते हैं क्योंकि अभी हमारी ये भिंडी की जो रेसिपी है ना बनकर नहीं तैयार हुई है। तो सारी की सारी भिंडी को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने सारी भिंडी को निकाल लिया है। अब इसी कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच जितना सरसों का तेल डालेंगे। इसी कढ़ाई का हमें यूज़ करना है। अगर आप चाहें तो दूसरी कढ़ाई ले सकते हैं। तो इधर भिंडी को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल भी डाल दिया है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है। तेल जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, एक छोटा चम्मच भर के हम ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा जैसे ही चिटक जाए इसके बाद हम लहसुन डालेंगे। तो पूरी एक गांठ लहसुन की मैंने देखिए लंबे लंबे टुकड़े में कट कर लिया है। लहसुन का फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो जैसे ही लहसुन थोड़ा सा भून जाए तब हम ये कटे हुए प्याज डाल देंगे। जो हमने इस तरीके से प्याज कट किए थे ना, वो डाल देते हैं। प्याज डालने के बाद ना प्याज को हमें कलर इसका चेंज नहीं करना है। प्याज को हम थोड़ा सा सौटे करेंगे ताकि इसकी जो क्रंचीनेस है ना वो मेंटेन रहे, लेकिन वो ओवर कुक ना हो। इस बात का आपको ध्यान देना है। तो जैसे ही थोड़ा सा प्याज भुन जाए ये हम भिंडी डाल देंगे फ्राई की हुई। तो ये जो भिंडी की रेसिपी है ना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस रेसिपी को आप bhindi do pyaja बोल सकते हैं या फिर भिंडी भुर्जी बोल सकते हैं, bhindi ki sabji बोल सकते हैं। आप इस रेसिपी को क्या नाम देना चाहेंगे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अच्छी तरीके से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। थोड़ी देर तक बिना ढके हुए ना इसे हमें मिक्स करके फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाती हूँ। देखिए लुक वाइज ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ये भिंडी की रेसिपी। भिंडी और प्याज की रेसिपी है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स मज़ेदार लगती है। आप इसे ना रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खाइए, सभी के साथ ये रेसिपी बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है।
तो अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। अगर है तो धनिया डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेते हैं। तो ऑलमोस्ट हमारी ये जो सब्ज़ी है ना भिंडी की, बनकर एकदम तैयार हो गई है। bhindi do pyaja ही मुझे लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए फटाफट से अब हमें इसे सर्व कर लेते हैं। ये जो रेसिपी है ना फ्रेंड्स, भिंडी का सीज़न आते ही ना हफ्ते में एक दो बार तो ये रेसिपी मैं बना लेती हूँ। बहुत ही कम टाइम में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में इतनी ज़्यादा मज़ेदार लगती है ना कि बड़े-बड़े होटल रेस्टोरेंट की आप भिंडी खाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। जो लोग भिंडी खाना नहीं पसंद करते हैं वो भी मांग मांग कर और उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी ही बनती है। अगर मैं अपनी बात करूँ ना तो मैं गर्मा गर्म चपाती के साथ ही इस सब्ज़ी को खाना पसंद करती हूँ। तो चलिए मैं अभी आपको टेस्ट करके बताती हूँ ये कैसी बनी है। देखिए लुक वाइज ये कितनी ज़्यादा मज़ेदार लग रही है ना, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। कैसी बनी है मैं खाकर बताती हूँ। हम्म, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा यम्मी ये bhindi ki sabji बनकर तैयार हुई है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको भी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.